किसान भाइयों, मैं अतुल तिवारी आपका अपने यूट्यूब चैनल farmers believe पर हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं। आज मैं आपको बताऊंगा कि एक ऐसे उर्वरक के बारे में जो आपके खेतों में उत्पादन को बढ़ा सकता है, जो आपको खेतों में गेहूं के दाने पैदा होते हैं उनके वज़न को बढ़ा सकता है, उनके चमक को बढ़ा सकता है। आज उसी पोषक तत्व के बारे में बात करेंगे, वह है आपका पोटास। अब पोटास क्या है, इसका कितनी मात्रा में प्रयोग करें, क्यों प्रयोग करें, कब डालें, ये सारी जानकारी मैं दूंगा। इससे पहले अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करते रहें। और उसके बाद मैं आज आपको बताऊँगा कि वीडियो के अंत में मैं यहाँ आपको जानकारी दूंगा कि किस प्रकार से इसका उपयोग करें और किस फसलों में कितना उपयोग करें, ये जानकारी मैं लास्ट में दूंगा, तो इसलिए मेरी वीडियो को पूरा देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। अब पोटास है क्या? तो पोटास आपका एक आवश्यक तत्व है जो आपके खेत में पड़ता है या आपका उर्वरक है जो नाइट्रोजन और फास्फोरस की तरह ही आपके खेतों के लिए आवश्यक है। तो इस प्रकार से इसके उपयोग हेतु आप इसके उपयोग को क्यों करें, तो पोटास का उपयोग क्यों करें, तो जब यह क्वेश्चन आता है तो उसका आंसर यह है कि पोटास की कमी के कारण पौधे में जो पत्तियां होती हैं वो पहले पीली होती हैं, फिर भूरी होती जाती हैं। उसका दूसरा कारण यह है, उसका दूसरी कमी का जो कारण है वह यह है कि एक कि आपके जो गेहूं की बालियों में जो दाने होते हैं, जो गेहूं के दाने हैं उनका उनका चमक गायब हो जाती है, उनमें जो है वज़न का हल्का होना हो जाता है। मतलब कुल मिला के जो वज़न कम होगा तो आपके उत्पादन में भी कमी आएगी। तो इस प्रकार से जो चीज़ें होती हैं। उसके बाद हम बात करते हैं कि पोटास को मतलब कितना डालें, एक एकड़ में कितना डालें। तो पोटास को एक एकड़ में 20 से 25 किलोग्राम पर एकड़ के हिसाब से इस्तेमाल करें। और पोटास की जो आपकी कमी है वह होती क्यों है, तो धान का, जैसे धान की फसल आपने लगाई है तो एक एकड़ से आपको 20 से 25 कुंटल तक उत्पादन आपको मिल जाता है। तो उस उत्पादन में जो आपकी खपत, मतलब जो खेत से जो आवश्यक पोषक तत्व के रूप में धान खींचता है पोटाश को, वह 30 से 35 किलोग्राम तक खींच लेता है। तो इसलिए आपको हर धान की फसल में 20 से 25 किलोग्राम पर एकड़ पोटाश की मात्रा को प्रयोग करना चाहिए। और आप आप पोटाश की मात्रा तभी प्रयोग करें, सबसे पहले तो आप अपनी मिट्टी को चारों कोनों से एक एक थोड़ी थोड़ी मिट्टी ले लें और बीच खेत से थोड़ी मिट्टी लेकर उसकी मिट्टी की जांच करा लें। तो जांच कराने से यह होगा कि कितनी मात्रा आपको उस खेत में प्रयोग करनी है, यह एक संतुलित चीज़ें आपको पता लग जाएंगी। उसके हम बात करते हैं कि पोटास मिलता कितने का है। तो पोटास जो आपको बायो पोटास आईपीएल की आती है वह 600 से साढ़े छः सौ रुपये की मिल जाएगी और कुछ पोटास आपको 1700 से 1800 की भी मिलेंगी और आजकल कुछ बायो पोटास हैं जो 900 साढ़े नौ सौ रुपये की भी मिल जाती हैं।
अब बात करते हैं कि पोटास जो है वह मतलब इतना आवश्यक क्यों है? तो इतना आवश्यक के रूप में पहली जो चीज़ है कि आपके दानों का वज़न जो कम होता है उसको ये अधिक करता है, आपके उत्पादन को बढ़ाता है। तो इस प्रकार से अगर आपको यह जानकारी मेरी जो दी गई या अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहें और शेयर भी करते रहें। इससे आपको क्या होगा, जब आप नोटिफिकेशन का घंटा ऑन कर लेंगे तो आपको हमारी वीडियोस की जानकारी मिलती रहेंगी। तो इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।